अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी 1st year bio Faisalabad board group number 1 के solved mcqs का पेपर। टोटल हमारे पास 17 mcqs हैं और इसको अटैम्प्ट करने के लिए हमारे पास 20 मिनट्स का टाइम दिया गया था। अब आप लोग देख लें आपके कितने mcq सही हैं और कितने मार्क्स आ जाएंगे। और जिन स्टूडेंट्स का सेकंड टाइम पेपर है वो फर्स्ट टाइम वालों का बहुत अच्छे से देख के जाएँ, यही क्वेश्चन आपके पेपर में रिपीट किए जा सकते हैं। सबसे पहले हमारे पास mcqs नंबर 1 है, उसका आंसर बनता है डी। mcqs नंबर 2 का आंसर बनता है हमारे पास ए। mcqs नंबर 3 का आंसर बनता है जी सी। mcqs नंबर 4 का आंसर है हमारे पास ए। नेक्स्ट है हमारे पास mcqs नंबर 5, उसका आंसर है ए। और mcqs नंबर 6 है, उसका आंसर बनता है डी। उसके बाद नेक्स्ट आ जाए mcqs नंबर 7 की तरफ। mcqs नंबर का आंसर है हमारे पास सी, 7 का सी है। mcqs नंबर 8 का है बी। आप लोग अपने पेपर कोड के अकॉर्डिंग आंसर चेक करें, आपके हो सकता है mcqs ऊपर नीचे हो सकते हैं आपके पेपर कोड के अकॉर्डिंग। तो आप लोग पहले mcqs पढ़ें, उसका बाद उसका आंसर देखें कौन सा आपने आंसर लगाया था। mcqs इजीली आप लोग रीड कर सकते हैं, क्वेश्चन पेपर जो है स्क्रीन पे चल रहा होगा। उसके बाद आ जाता है हमारे पास mcqs नंबर 8, जिसका आंसर बनता है हमारे पास बी। mcqs नंबर 9 का आंसर बनता है जी ए। mcqs नंबर 10 का आंसर है हमारे पास सी। mcqs नंबर 11 का आंसर बनता है हमारे पास बी। नेक्स्ट आ जाते हैं जी mcqs नंबर 12 की तरफ। हाँ जी, mcqs नंबर 12 का है ए, mcqs नंबर 13 का सी, mcqs नंबर 14 का डी, mcqs नंबर 15 का डी है। नेक्स्ट है हमारे पास mcqs नंबर 16, उसका है सी। और लास्ट mcqs mcqs नंबर 17, उसका आंसर बनता है जी हमारे पास सी। इसके अलावा कोई भी क्वेश्चन आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। All the best students for your exams. अल्लाह हाफिज़।